हेलो दोस्तों, मैं हूं राजा और आप देख रहे हैं tech laundry YouTube channel. दोस्तों, यूट्यूब में काफ़ी सर्च करने के बाद आपने मेरे वीडियो को क्लिक किया है तो मेरा ये वीडियो पूरा देख के जाना, क्योंकि ये वीडियो आपका पहला 4000 घंटा कंप्लीट करके आपको देगा। इसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा, लास्ट तक देखना होगा, क्योंकि आज जिस वेबसाइट के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसकी मदद से आप आसानी से अपने mobile से ही 4000 घंटा कंप्लीट कर सकते हो, वो भी 15 से 20 दिन के अंदर अंदर। बस आपका थोड़ा डाटा खर्च होगा, थोड़ा आपको मेहनत करना पड़ेगा। दोस्तों एक बात मैं आपको और बता देता हूँ, मोनेटाइजेशन से पहले आप अपने चैनल पे कुछ भी करो कोई दिक्कत नहीं है। कहीं से भी 1000 सब्सक्राइबर लाओ, कहीं से भी 4000 घंटा कंप्लीट करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसके लिए क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे, सर्च करेंगे व्यू सिंक। ये देखिए सबसे पहला जो वेबसाइट आ गया है, इसको आपको ओपन करना है। ये वेबसाइट आपका ओपन हो गया है। सबसे ऊपर में राइट कॉर्नर में देखिए थ्री डॉट दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। नीचे में देखिए डेस्कटॉप साइट है, इस पर क्लिक करेंगे। ये हमारा डेस्कटॉप मोड में क्रोम ब्राउज़र आ गया है। दोस्तों व्यू सिंक साइट पे हम आ गए हैं। यहाँ पे देखिए स्टेप वन में लिखा है ऐड वीडियो। तो पहला हम स्टेप वन पूरा करेंगे। एक वीडियो मैंने यूट्यूब से उसका लिंक कॉपी कर लिया है, आप अपने वीडियो का लिंक कॉपी कर लेंगे। प्लस के निशान पे क्लिक करेंगे जो बीच में दिया हुआ है, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। एक और टैब ओपन कर लेंगे, यहाँ भी पेस्ट कर देंगे। इसी तरह आप जितना टैब लेना चाहो, अगर mobile आपका सक्षम है तो आप 100 टैब में भी एक साथ वीडियो को प्ले कर सकते हो। मैं ज़्यादा नहीं, आपको 10 टैब ही लेने के लिए कहूँगा। फिलहाल मैं 5 टैब में चला के आपको दिखाता हूँ, क्योंकि मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ। ये देखिए 5 वीडियो मैंने टैब में ओपन कर लिए हैं। अब दूसरा स्टेप है यहाँ पे टेस्ट ऑडियो, इस पर क्लिक करेंगे। ये ऑडियो मैंने म्यूट कर दिया है, टेस्टिंग में है, थोड़ा टाइम लेगा, यहाँ पे आपको वेट करना है। टेस्टिंग कंप्लीट होते ही हमारा ऑडियो रेडी हो जाएगा। चलिए टेस्टिंग कंप्लीट हो चुका है। तीसरा स्टेप में जाने से पहले मैं कहूँगा आप अपना वीडियो प्ले कर लो। यहाँ प्ले पे क्लिक करेंगे। ये देखिए 5 के 5 टैब हमारे आसानी से चल रहे हैं। चलिए अब तीसरा स्टेप। तीसरा स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि तीसरा स्टेप ही आपको 4000 घंटा जल्दी कंप्लीट करने में मदद करेगा। उसके लिए क्या करेंगे, तीसरा स्टेप देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है व्यू सिंक। इस पर क्लिक जब आप करेंगे तो एक लिंक आपका यहाँ पे नीचे में जनरेट होकर आ जाएगा। मतलब ये जो सारे वीडियोस जो चल रहे हैं इसका एक लिंक क्रिएट होकर यहाँ पे आ जाएगा, जिसको आपको कॉपी करना है। तो इस पर क्लिक करेंगे स्टेप थ्री में, यहाँ देखिए नीचे ये आ गया है। दोस्तों यहाँ से लिंक को कॉपी करना ही टेढ़ी खीर है, इसमें थोड़ा सा आपको मगजमारी लगेगा, लेकिन लिंक को आपको कॉपी करना है। ये देखिए कॉपी का ऑप्शन आ चुका है। अब हम कॉपी करेंगे, कॉपी करेंगे तो वहाँ पे जो रेड है वो ब्लैक हो जाएगा।
ये देखिए पूरा ब्लैक हो गया है। दोस्तों अब देखिए सबसे ऊपर में प्लस का निशान है, इसमें क्लिक करेंगे तो आपका क्रोम ब्राउज़र नया पेज ओपन हो जाएगा। देखिए वो पेज धरा का धरा है, उसमें वीडियो चल रहा है, अब ये दूसरा पेज खुल गया है। यहाँ पर आप उस लिंक को पेस्ट कर देंगे और सर्च करेंगे वीडियो को। जब आप सर्च करेंगे तो इस तरह से आपका वीडियो ओपन हो जाएगा एक नए टैब में, समझिए क्रोम का। यहाँ पर भी वीडियो आपको इसी तरह से प्ले कर देना है और यहाँ प्लस का निशान पे क्लिक करके इसी तरह पांच टैब ओपन कर लेने हैं, पांच पेज ले लेना है और सभी को पेस्ट करके सारा वीडियो एक साथ प्ले करना है। तो मैं अभी यहाँ दूसरे पेज में आपको दिखाता हूँ प्ले करके। ये देखिए हमारा वीडियो प्ले हो गया, चल रहा है। यहाँ पे एक चीज़ आप क्या कीजिएगा, वीडियो जब चलेगा तो वीडियो में लॉन्ग प्रेस कीजिएगा और लूप का ऑप्शन आएगा, लूप को आपको सेलेक्ट कर लेना है, लूप पे क्लिक करना है और उसके बाद आप प्ले कीजिएगा तो वीडियो क्या है आपका ख़त्म होगा फिर से स्टार्ट हो जाएगा, ख़त्म होगा फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए आप फिर से फर्स्ट पेज पे चलते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा वीडियो सब प्ले हो चुका है। यहाँ पर भी आपको वीडियो को प्ले करके लूप लगा देना है। लॉन्ग प्रेस कीजिएगा वीडियो पे, लूप का ऑप्शन आ जाएगा, लूप सेलेक्ट कर लीजिएगा, वो वीडियो बार बार प्ले होगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना 4000 घंटा पूरा कर सकते हो। एक बार ट्राई करके ज़रूर से देखना, कुछ नहीं होता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जब तक आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हो जाता तब तक आप कुछ भी करो अपने चैनल पे, सब कुछ जायज़ है। बस अपना खुद का वीडियो खुद का अकाउंट से लॉगिन करके मत देखना। तो होप you guys video आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक ज़रूर से करना और comment करना बिल्कुल भी मत भूलना। Okay guys, bye bye.